हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तों। केवल आपकी रिक्वेस्ट पर एक दिन में तीन वीडियो आज तक नहीं डाले थे और ये तीसरा वीडियो है आज का, और हो सकता है चौथा वीडियो भी आ जाए, लेकिन जितनी मेहनत मैं कर रहा हूँ उसको आप सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर ही प्रेस कीजिए। फिर से आपसे बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि उसके बिना आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है। सब्सक्रिप्शन से केवल सब्सक्राइब तो हो जाते हो आप, लेकिन जो नोटिफिकेशन है वो आपको नहीं मिलता है जब मैं कोई नई वीडियो डालता हूँ। तो दोस्तों, जो हम सेवन्थ क्लास की NCERT science के कर रहे थे उसी का ये जो इलेवेंथ चैप्टर है और इसका जो ये क्वेश्चन देख रहे हैं आप मैच द फॉलोइंग वाला, ये क्वेश्चन जो इवनिंग का एग्जाम हुआ था दस को, जो इवनिंग का एग्जाम था उसमें एज it is आया था। तो इस चैप्टर में तो कुछ क्वेश्चन है जो एक ही क्वेश्चन बचता है वो इंपॉर्टेंट, फिर भी हम ये क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। वैसे भी साइंस हमारी कवर हो जाएगी इससे। तो जो पहला ऑप्शन है रंध्र, उसका क्या फंक्शन है, जो स्टोमेटा है, दोबारा से आपको बता रहा हूँ जो इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं, स्टोमेटा बोलते हैं, इनका फंक्शन क्या होता है। तो इनका फंक्शन जो इसमें दिया हुआ है, जो इन ऑप्शंस में है, वो तो है वाष्पोत्सर्जन, या जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं ट्रांसपीरेशन। और जो एक्सचेंज ऑफ गैसेज है, जो गैसों का जो आदान प्रदान होता है, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं ऑक्सीजन छोड़ते हैं जो पौधे, वो भी इन्हीं के माध्यम से होता है। तो इसका जो मैच हो गया वो हो गया वाष्पोत्सर्जन, जो वाष्प जो पानी जो रिलीज करते हैं पौधे, जो स्टोमेटा होते हैं उनसे। इसके बाद जो सेकंड है जाइलम। जाइलम क्या करता है आपको पता है, काफ़ी इजी ही क्वेश्चन है ये। जाइलम करता है जल का जो परिवहन होता है, वाटर की जो ट्रांसपोर्ट होती है वो करता है जाइलम जो टिश्यू होता है वो। इसके बाद जो थर्ड है मूल रोम, या जिनको रूट हेयर्स हम बोलते हैं। रूट हेयर्स का फंक्शन क्या है, जो जड़ें होती हैं उनमें जो छोटे रोम होते हैं वो क्या करते हैं, जल का अवशोषण करते हैं। और जो फ्लोएम है वो क्या करता है, जो भोजन है उसका परिवहन, जो प्रिपेयर्ड फूड है उसको ट्रांसलोकेट करता है ये फ्लोएम टिश्यू। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है एमसीक्यू थर्ड क्वेश्चन है, इसके दो क्वेश्चन हैं दोस्तों। जो पहला है वो तो बिल्कुल इजी है, लेकिन जो सेकंड जो क्वेश्चन है काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। जो पहला क्वेश्चन है वो है पादपों में जल का परिवहन करता है, तो ये तो बिल्कुल इजी है जाइलम के द्वारा। लेकिन जो सेकंड है वो है जो रूट हेयर्स है, ये थर्ड क्वेश्चन है, रूट हेयर्स में जो अवशोषण की दर है तो उसको कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो कैसे बढ़ा सकते हैं हम, आप मान लीजिए रूट हेयर्स जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी का अवशोषण जो जड़ें हैं वो करें, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। तो दो ऑप्शन तो आप देख रहे हैं, पौधे को छाया में रख देंगे, मंद प्रकाश में धीमी जो लाइट है मंद लाइट उसमें रख देंगे, या पंखे के नीचे रखकर, या पॉलीथीन की थैली से ढककर।
तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों ये। तो इसमें जो राइट आंसर है वो है थर्ड, क्योंकि हम अगर पंखे के नीचे रख देंगे तो उसमें जो हमने ऊपर जो पढ़ा था वाष्पोत्सर्जन, जो जल है, जो पत्तियों से जल का रिसाव ज़्यादा होगा और जो पौधा है उसके अंदर पानी की कमी होगी, तो पानी की कमी होगी तो ज़्यादा और ज़्यादा पानी की आवश्यकता उसको होगी। तो इसलिए जो अब्जॉर्प्शन की रेट है उसको हम बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, पंखे के नीचे अगर रख देते हैं तो पौधे में जो अवशोषण की दर है उसको हम बढ़ा सकते हैं। जो नेक्स्ट है दोस्तों चैप्टर है जो आपका ट्वेल्थ चैप्टर, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है पादपों में जन्म। और इससे कल जो आपका एग्जाम था उसमें भी कल भी एक क्वेश्चन आया था, उसमें ये पूछा था कि निम्न में से कौन सा जो अलैंगिक जनन है या एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है उसका एक एग्जाम्पल है। तो जो फ्रेगमेंटेशन उसमें दिया हुआ था, कई ऑप्शन थे, मुकुलन, खंडन, स्पोर फॉर्मेशन, तो उसमें कोई भी ऐसा नहीं था जो कि अलैंगिक जनन हो, नहीं हो, सॉरी पूछ रखा था उसमें। तो तीनों ही वो अलैंगिक जो जनन है उसके उदाहरण है। तो इसमें मैं आपको कुछ फोटोज़ दिखा देता हूँ, एक बार जल्दी जल्दी हम इसको रिवाइज कर लेंगे। तो इसमें आप जो पहले ही जो देख रहे हैं जो अदरक की फ़ोटो है, इसमें कई बार पूछ लेते हैं कि अदरक में जो अलैंगिक जनन है किसके माध्यम से होता है, तो राइजोम, राइजोम के माध्यम से। और जो आलू है, आलू उसमें जो ट्यूबर्स हैं जिनमें आँखें होती हैं, आपको पता होगा, ये आगे क्वेश्चन भी आएगा उसमें अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। और जो हल्दी है इनमें हम इस प्रकार से जो पौधे हैं उनको उगा सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन भी आपके आगे आएगा एग्जाम में, जो आपकी जो सीरीज है एक्सरसाइज एग्जाम बोल दिए। तो जो ब्रायोफाइलम है उसकी जो पत्ती है अगर वो नीचे गिर जाती है तो आप देख रहे हैं इसके किनारियों पर जो नए हैं पौधे वो उग चुके हैं। इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं यीस्ट, ये बडिंग का एग्जाम्पल है। इसके ऊपर एक छोटा सा बड होता है और उससे ये जो छोटी छोटी जो और श्रृंखलाएं हैं इनसे नया जो यीस्ट का जन्म हो जाता है, इसको मुकुलन बोलते हैं, फ्रेगमेंटेशन। ये पौधे के हिस्से हैं दोस्तों, इनके भी क्वेश्चन आएंगे आगे। जो अंडाशय होता है उससे विकसित होकर वो बन जाता है फल। और जो ये बीजांड आप देख रहे हैं इनसे बीज का निर्माण होता है। और ये जो दोनों क्वेश्चन आ चुके हैं लैब अटेंडेंट के दोनों एग्जाम्स में, यहीं से क्वेश्चन उठाए हुए थे, मैं आपको दिखा भी दूंगा। हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं डायरेक्टली। अब एक बार ये और आप देख लीजिए, ये एग्जाम्पल है जो विंग्स का एग्जाम्पल है। इनके माध्यम से ये जो लैंगिक जन्म होता है, जो लैंगिक जनन के लिए ये एक जो मेल पार्ट से फीमेल तक जाने में जो इनकी मदद करते हैं, जो ये पंख हैं उड़ के ये फीमेल पार्ट पर चले जाते हैं।
इनकी एक्सरसाइज हम देखते हैं अब। ये जो इसकी एक्सरसाइज क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, अभी तक आया नहीं है, हो सकता है आपके किसी एग्जाम में आ जाए। तो इसमें जो हमें मैच करने हैं ये, तो जो कली है, मुकुलन है, वो एग्जाम्पल है यीस्ट का, जो मैंने आपको फोटो दिखाई थी इस प्रकार से, जिसमें छोटी छोटी और जो शाखाएं यीस्ट के ऊपर बनी हुई थी, तो ये मुकुलन का एक एग्जाम्पल है जो कि अलैंगिक जनन, जिसको एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हम बोलते हैं। और उसके बाद सेकंड है वो है आँख, तो ये इसमें होता है आलू से, जो अलैंगिक जनन होता है आलू में आँख से। इसके बाद जो खंडन है, जो स्पायरोगायरा है, ये आप इस चैप्टर में एक बार अच्छे से आप देख लीजिए, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। जो पंख है वो होते हैं मैपिल, या इसका जो मैं आपको एक और एग्जांपल दे दूँ, जो आग का आपने पेड़ देखा हो, आक, उसमें जो छोटे छोटे जो पंख लगे हुए होते हैं उनसे वो उड़कर फीमेल पार्ट तक चले जाते हैं, जिससे जो रिप्रोडक्शन में मदद करते हैं। इसके बाद जो बीजाणु है ये होता है डबल रोटी के ऊपर जो स्पोर्स है, इनको बोलते हैं स्पोर्स। तो आपने डबल रोटी को आप कई दिन तक रख देते हैं तो उसके ऊपर सफ़ेद रंग की जो रोम उगाते हैं उनको बोलते हैं स्पोर्स, बीजाणु। तो ये हमारे हो गए, ये यीस्ट आँख का हो गया आलू, खंडन का हो गया स्पायरोगैरा। और जो पंख है वो आपको मैंने बताया था, जो आँख और मैपिल का जो प्लांट है उसमें पंख का वो उदाहरण है, वो फोटो भी मैंने आपको दिखाई थी। बीजाणु है वो डबल रोटी में होता है। तो ये इसके बाद जो नेक्स्ट है दसवां जो क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसके जो पूछा है हमसे पादप का जो जनन भाग होता है उसका, तो जो पुष्प होता है आपको पता है, जो पुंकेसर और स्त्री केसर, जो एंथर और जो स्टेमन बोलते हैं, स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, या जिनको हम अंडाशय बीजाणु ये कहें, तो ये होते हैं पुष्प के अंदर ही ये सभी चीज़ें मौजूद होती हैं। तो इसका जो राइट आंसर है, जो जनन भाग होता है पौधे का वो होता है फूल या पुष्प। इसके बाद जो सेकंड है, नर और मादा युग्मक के युग्मन का प्रक्रम कहलाता है। तो हिंदी में मुझे थोड़ी प्रॉब्लम है, लेकिन फिर भी आपने रिक्वेस्ट की इसलिए मैं आपको हिंदी में करवा रहा हूँ। तो जो मेल एंड फीमेल जो फ्यूज़न होता है गैमेट्स का, जो युग्मक होते हैं उनका युग्मन होता है, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो वो हम बोलते हैं निषेचन या फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन इसको कहा जाता है। इसके बाद जो सेकंड है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये भी डायरेक्टली कई बार पूछ लेते हैं, परागण या पोलिनेशन जिसको हम बोलते हैं, जो पौधे के नर भाग का जो पार्ट होता है फीमेल तक जो जाता है उसको अलग अलग तरीके से वो हो सकता है, हवा के माध्यम से, कोई पक्षी उसको साथ चिपक के चला जाए, अलग अलग तरीके हैं। थर्ड है जनन रिप्रोडक्शन और फोर्थ है बीज निर्माण। इसके बाद जो मैंने आपको बताया था लैब अटेंडेंट के एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है, दोनों क्वेश्चन आ चुके हैं। परिपक्व होने पर अंडाशय विकसित होता है। तो जो अंडाशय होता है पौधे का जो फीमेल पार्ट है उससे तो फल बन जाता है और जो इसी के अंदर जो बीजाणु मौजूद होते हैं वो जो फल के अंदर रह जाते हैं उनसे बीज बन जाता है। तो ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंडाशय से फल और जो बीजांड है उनसे बीज बनता है। ओवरी इंग्लिश में बोले ओवरी, फ्रूट और ओव्यूल, इससे सीड। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, याद रखें आप। इसके बाद नेक्स्ट है बीजाणु उत्पन्न करने वाला एक पादप जीव है स्पोर्स। तो ये डबल रोटी का फफूंद ऊपर भी हमने मैच द फॉलोइंग में भी पढ़ा था, तो ये उत्पन्न करता है बीजाणु। इसके बाद जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, इसकी मैंने आपको फोटो दिखाई थी, एक जो पत्ती थी उसके चारों ओर छोटे पौधे उगे हुए थे, इस प्रकार से जो मैंने आपको फोटो दिखाई थी वो है ब्रायोफाइलम। ब्रायोफाइलम का पौधा है, उसका पत्ता ज़मीन पे गिर जाता है तो उससे भी नए पौधे उग सकते हैं। तो अब आपको बताना है ब्रायोफाइलम अपने किस भाग द्वारा जनन करता है। तो आंसर क्या होगा हमारा, पत्ती के माध्यम से जो लीफ है उससे जनन होता है इस पौधे में, ब्रायोफाइलम में। तो इससे दोस्तों मैंने आपको बताया तीन चार क्वेश्चन तो आ चुके हैं ऑलरेडी, और भी बाकी जो बचे हुए हैं वो भी आ सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है। इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है हमारा दोस्तों थर्टीन चैप्टर, गति और समय। तो इसमें जो हमारा क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी मैं आपको थोड़े समझाने की कोशिश करूँगा जितने भी क्वेश्चन बनते हैं तीन चार। तो पहला है, इसमें हमसे पूछे हैं जो ऑप्शंस हैं उनमें कौन सा जो गति होती है, अनुदिश गति या जिसको हम कहें स्ट्रेट लाइन मोशन या सर्कुलर मोशन जिसको वर्तुल गति हम कह सकते हैं, दोलन होता है ऑस्किलेशन, दोलन होता है ऑस्किलेशन। जो घड़ियों में आपने देखा होगा दोलक लगा हुआ होता है, वो एक बार इधर जाता है और दूसरी बार इधर, इस टाइप से जो मोशन होता है बैक एंड फ्रो मोशन, इसको बोलते हैं ऑस्किलेटरी मोशन या दोलन। तो अब आपको जो ये ऑप्शंस हैं इनमें बताना है किसमें ये अनुदिश गति हो रही है, किसमें वर्तुल और किसमें ऑस्किलेशन या दोलन गति हो रही है। तो दौड़ते समय आपके हाथों की गति, आपके हाथ की पोजीशन क्या होती है, एक बार आगे जाते हैं एक बार पीछे, एक बार आगे एक बार पीछे, तो इसमें कौन सा हो जाएगा दोलन गति, दोलन, दोलन हो जाएगा पहले में। सेकंड में सीधी सड़क पर गाड़ी को खींचते समय अनुदिश हो जाएगा इसमें, क्योंकि बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में मोशन होगा गाड़ी का। थर्ड है मैरी गो राउंड, इसमें जो मैरी गो राउंड झूला होता है गोल घूमता है, तो इसमें हो जाएगा वर्तुल। इसके बाद शीशा है, शीशा में भी ऊपर नीचे जो मोशन होता है तो इसमें भी ऑस्किलेटरी मोशन हो जाएगा, या जिसको हम दोलन कहें। इसके बाद विद्युत घंटी के हथौड़ा, तो विद्युत घंटी ये भी आगे चैप्टर आएगा आपके, उसमें इस प्रकार से जो बीच में एक लोहे की जो राउंड शेप की एक आइटम लगा होता है और साइड में होता है ये हैमर, जो हथौड़ा हम जिसको बोल रहे हैं विद्युत घंटी के अंदर जो हथौड़ा, तो ये दोस्तों एक इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है जो ये हथौड़ा होता है। जब हम स्विच को ऑन करते हैं तो इसके अंदर जो बिजली, इसके अंदर जो पावर है सप्लाई होती है, तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते हैं उनकी यही क्वालिटी होती है कि जिस टाइम उसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी जो करंट है वो फ्लो करने लग जाएगा तो वो एक चुंबक का आकार ले लेगा। और ये जो आइटम है ये लोहे का होता है, तो ये जब चुंबक बनेगा तो स्विच ऑन करते ही चुंबक बनते ही इसको अपनी ओर खींचेगा और एक आवाज़ उत्पन्न होगी। इसी के ऊपर ये जो विद्युत घंटी है वो काम करती है। आगे ये चैप्टर भी आएगा आपके। तो इसमें कौन सा मोशन होगा, तो आप देख लीजिए ये जो बीच में इससे टकराता है तो एक बार आगे जाता है, हम स्विच को छोड़ देते हैं, उल्टा पीछे आ जाएगा ये। उसके बाद दोबारा से हम बेल को प्रेस करेंगे तो ये आगे जाएगा, पीछे आगे पीछे, तो उसके में कौन सा मोशन हो जाएगा, ऑस्किलेशन। इसके बाद जो सीधे पुल पर रेलगाड़ी की गति, तो ये दोनों जो ऑप्शन है ख और घ, इनमें गाड़ियों की गति के बारे में बताया है, तो इनमें स्ट्रेट लाइन मोशन होता है, सीधी चलती हैं, तो इसमें हो जाएगा अनुदिश। इसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है दोस्तों, इसको आप देख लीजिए एक बार, हो सकता है किसी एग्जाम में आपसे डायरेक्टली यही क्वेश्चन पूछ लें, न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन है। बाकी तो इसमें नॉर्मल जो मैथ के क्वेश्चन होते हैं उस टाइप से क्वेश्चन है, लेकिन ये जो क्वेश्चन है थोड़ा अलग क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें आपको पता होना चाहिए कोई सरल लोलक या पेंडुलम 20 दोलन पूरे करने में 32 सेकंड लेता है, लोलक का आवर्तकाल क्या है। तो इसका एक फार्मूला होता है दोस्तों, वो फार्मूला क्या होता है, टोटल टाइम, मतलब उसने कुल समय कितना लिया है और उसने कितने दोलन पूरे किए हैं, नंबर ऑफ ऑस्किलेशंस। ये फार्मूला है हमारे पास, ऊपर कितना समय लिया है, नीचे कितने दोलन पूरे किए हैं। तो हमारे पास समय है 32 और दोलन पूरे किए हैं 20, तो इसको हम काट देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा 1.6 सेकंड। इसके बाद एक और क्वेश्चन है दोस्तों, इजी क्वेश्चन है ये तो, नाइन्थ क्वेश्चन जो है इसमें पूछा है जो बेसिक यूनिट क्या है चाल की, तो वो है मीटर पर सेकंड। इसके बाद हमारा दोस्तों 14 जो चैप्टर है Electric and its effects, electric current and effects, जो विद्युत धारा है और उसके प्रभाव हैं। तो इसमें कोई एमसीक्यू तो है नहीं, एक बार मैं वैसे आपको चैप्टर में जो मेन मेन बातें हैं वो आपको दिखा देता हूँ। तो अगर आपसे ये सिंबल्स आप देख लें एक बार, इंपॉर्टेंट है ये। तो आप देख रहे हैं इसमें विद्युत सेल का सिंबल क्या है, विद्युत बल्ब का सिंबल क्या है, स्विच ऑन की स्थिति क्या है, स्विच ऑफ की स्थिति क्या है, बैटरी और संयोजी तार। तो इसमें जो एक बताने वाली बात आपको लिए है वो ये है कि सेल तो ये है सिंगल, और जब हम कई सेल्स को एक साथ जोड़ देते हैं, इसके पीछे एक सेल और जोड़ दिया, एक सेल और जोड़ दिया, तो ये बन जाती है बैटरी। तो ये फ़र्क होता है दोस्तों एक सेल और एक बैटरी में। आप जो इन्वर्टर के साथ जो बैटरी यूज़ होती है उसको भी अलग-अलग सेल्स, जब हम उसको क्रॉस सेक्शन हम देखें, ये देख लीजिए आप, ये क्रॉस सेक्शन, इसमें जो अलग-अलग सेल्स लगी हुई हैं, जोड़ा हुआ है इनको, तो इनको मिला के इसको हम बोलते हैं बैटरी। इसके बाद फ्रेंड्स ये हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट है जो हीटर में यूज किया जाता है। ये फिलामेंट का क्वेश्चन जो कई बार पूछते हैं, टंगस्टन जो इसमें यूज होता है, ये दोस्तों फुल फॉर्म है, ये कई बार पूछ लेते हैं। सी एफ एल की फुल फॉर्म क्या है तो मैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में बता दूंगा। हिंदी में तो आप देख ही रहे हैं संहत प्रतिदीप्ति लैंप, और इंग्लिश में बोलते हैं इसको कॉम्पैक्ट फ्लोरोस्केंट लैंप। तो अब आप देख लीजिए हिंदी आसान है या इंग्लिश, आपको फुल फॉर्म अगर मिलेगी तो मेरे हिसाब से इंग्लिश में ही वर्जन मिलेगा ये। तो इसको कॉम्पैक्ट क्यों बोलते हैं, ये बात हम जब किसी बात को रटने की कोशिश करते हैं तो हम भूल जाते हैं, लेकिन हम किसी बात को समझ लेते हैं तो लंबे टाइम तक याद रहती है। तो इसको कॉम्पैक्ट इसलिए बोलते हैं, संहत इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो आपने पहले पुराने ज़माने में देखी होगी इस प्रकार की जो लाइट्स यूज़ होती थी ये भी फ्लोरोसेंट लैंप ही होते थे, लेकिन इसका जो छोटा रूप है वो बना दिया गया है अब, इसलिए इसको बोला जा रहा है कॉम्पैक्ट या संहत, मतलब कि उसका ही एक कॉम्पैक्ट रूप है ये। इसके बाद ये फ्यूज़ है दोस्तों, किटकेट फ्यूज़ जिसको बोलते हैं। इसमें कई बार ये पूछ लिया जाता है, जो माइका का जो आपको आपने काफ़ी रटा होगा, माइका का जो अभ्रक है उसका इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है, तो विद्युत उद्योग में। तो विद्युत उद्योग में कहाँ पर इसका उपयोग होता है, तो ये जो मेटल आप देख रहे हैं, ये जो मटेरियल बना है ये बना है अभ्रक से। ये एक इंसुलेटर है, मतलब कि इसके अंदर से विद्युत करंट पास नहीं हो सकता, इसलिए इसका यूज़ किया जाता है फ्यूज़ वगैरह में, किटकेट फ्यूज़ वगैरह में। एक क्वेश्चन है आपके लिए, जो ये फ्यूज़ आप देख रहे हैं इसमें जो वायर बना होता है उसका आपको मटेरियल बताना है, कौन से मटेरियल का वो बना होता है, कमेंट करके आप हमें बताइए। ये दोस्तों ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है, एमसीबी। ये होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर।
ये एडवांस टेक्नोलॉजी आ चुकी है दोस्तों, जो पहले फ्यूज़ यूज़ होते थे उसकी जगह अब ये यूज़ होने लगी है एमसीबी। इसका फ़ायदा क्या होता है, फ्यूज़ वायर में हमें बार बार में जो वायर टूट जाता था फ्यूज़ का, जब कोई शॉर्ट सर्किट होता था या ओवरलोडिंग होती थी तो उसको रिप्लेस करना पड़ता था। लेकिन जो ये एमसीबी है इसमें अगर कोई शॉर्ट सर्किट होता है तो ये बस नीचे गिर जाती है और हम उसको दोबारा से ऊपर कर देंगे तो ये ऑन हो जाती है। तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो इम्पोर्टेंट है, लघु परिपथ विच्छेदक या मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, जो मैंने आपको फुल फॉर्म बताई। इसके बाद है विद्युत चुंबक, जो मैं आपको बता रहा था, ये देख लीजिए आप विद्युत चुंबक, ये है विद्युत चुंबक जो घंटी है इसमें यूज़ हो रहा है। तो आप इसका मोशन का जो हमने पढ़ा था ऑसिलेटरी मोशन जो होता है, इसका जो हथौड़ा है ये वाला, तो इसमें क्या होता है, ये जो वायर्स हैं जब हम स्विच को प्रेस करते हैं तो इनमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होती है और ये चुंबक बन जाता है। जो इसका मटेरियल होता है वो इस प्रकार का होता है कि जिस भी टाइम इसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होगी ये चुंबक बन जाएगा और ये लोहे की बनी होती है ये, तो ये अपनी और इसको आकर्षित करेगी और हम स्विच को छोड़ देंगे तो बाकी ये अपनी पीछे वाली पोजीशन पे आ जाएगा। तो ये चार चैप्टर दोस्तों इस वीडियो में हमने कवर किए, चार चैप्टर और बचते हैं हमारे इस बुक के, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा लाइक करें और जो क्वेश्चन आपसे पूछा उसको कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी बताइए और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर ही प्रेस कर लीजिए। फिर से आपसे रिक्वेस्ट है। तो दोस्तों ये सीरीज़ कैसी लग रही है आपको, अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा तो आपको जो और भी जो क्लासेज हैं उनकी बुक्स भी आपको करवाने की कोशिश की जाएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करें और दोस्तों शेयर ज़रूर करें। Thank you.